असलाव अलेकुम रहमतुल्लाही बरकातो हूँ मैं तमाम करनाटक के कॉंग्रेस के लीडरान को कारिय करताओं को और जो ग्रॉंड लेवल पर काम करें हैं उन सभी को मुबारक बात देता हूँ और मैं करनाटक के बिलखुस आवाम को मुबारक बात देता हूँ कि उन्होंने हिंदोस्तान में एक ऐसी हिस्ट्री खायम कर दी है जो साउथ से फिर्खापरस पार्टी का खात्मा हो गया है अब ये हमारे लिए एक मिसाल है कि फिर्खापरस पार्टी को कैसा हिंदोस्तान से हटाना चाहिए ये करनाटक की अवाम ने बता दिया है आप देख सकते हैं कि जो एलेक्शन करनाटक में हुआ उसमें अवाम ने पुरजोश और अपना ओट का सहीं इस्तेमाल करते हुए कॉंग्रेस पार्टी को इफ्तदार में लाया और मैं पूरी उम्मीद करता हूँ जैसा हमारे कॉंग्रेस पार्टी का मेनिफेस्टो था जैसा हमारे चीफ मिनिस्टर सहाब ओत लेंगे उसी फर्स्ट मिटिंग में राहुल गांदी जी ने कहा था हम अपने पूरे वादे फुल्फिल करेंगे और कॉंग्रेस हर वक्त जब वादा करती है तो फुल्फिल करती है तो इन्शालला जितने मिनिफेस्टो के वादे थे वहाँ पे पूरे होंगे और अब हमको तलंगाना के बारे में सोचना है तलंगाना में के चंदरशेकर राउ सहाब के पास कुमार स्वामी जो जेडियेस के सदर है नौ बार आ चुके हैं और केसियार सहाब को काफी मेहनत के साथ मदद भी की कॉंग्रेस को हराने के लिए करना टकने मगर फेल हो गए है जैसा कि केसियार सहाब सेकुलरिजम का बात करते हैं और BJP को हर शुबे में चाहे वो पार्लिमेंट में रहो चाहे स्टेट में रहो सेंटर में रहो बराबर सपोर्ट करते हैं जीत के आते हैं मुसलमानों के वोट से नाइंसाफी मुसलमानों के साथ ही करते हैं आपको KCR ने जो 9 साल में वादे किये थे अब तक कोई वादा उनक को यही बोलूँगा कि भाई आप सियासी बेदार हो जाएए, सियासत में अपना हिस्सा लीजे, कॉंग्रेस को जॉइन करिए, फिरखा परस्ती को हम बगाएंगे, आप बिलकुस हैदरबाद के अवाम को मैं यही बोलूँगा कि भाई आप लोग आगे बढ़के आईए, जै के आटीसी बस को रोका, तबके आटीसी वालों को भी केस बुक करवाना चाहिए था, मगर उसके उपर बेलेबल सेक्शन्स लगे, यह केसियार की हुकुमत है, यह नाइनसाफी है, उसके बाद जगतियाल के नोजवान, जो हमारा जमूरी हख है प्रोटेस्ट करने का, प्र मुनास से यही बोलूँगा, बिलखुस तिलंगाना के नوجवानों से यही बोलूँगा, आप लोग कॉंग्रेस जॉइन करिये, सियासी बेदार हो जाएए, मैं उस्मान मुहम्मद खान आपको सदर कॉंग्रेस प्रदेश कमिटी से लेके जाकर मिलाऊंगा, आपको हर वो च पार्टी जो बोल रही है थी कि आप कॉंग्रेस में दमखम नहीं रहा, हिंदोस्तान से कॉंग्रेस बहुत जल खतम होने वाली है, आपके मूपे भी यह तमाचा है कि कॉंग्रेस ने सौथ से एक ऐसी फिरखापरस पार्टी जो पैर जमा रही थी सौथ में, उसको उखाड कर फेक दिया है, तो सिर्फ अगर बीजेपी को कोई कॉंपेट कर सकता है और कोई शिकस दे सकता है तो वह कॉंग्रेस पार्टी है, मैं तमाम अवामनास से भी यही गुजारिश करूँगा कि शवूर बेदार हो जाईए, मुल्क की नजाखत को समझेए और हाथ से हाथ कर दो समय, कर दो समय, कम मुल्क काउ दो समय, वही ओजखत म heated कि धि, तो सिर्फ जबनास से नहीं कर दो 2015 कर दो समय, एहाँ, मैं वहीं यहीं, तो जाईए कर दो क दो कि ददिए कर दोग्यं कॉणानास से लित करूँगा कि तो स pensar हो बद 5 इश कर कि बदोगा कर चूगा है, ज